दोस्तों ये वीडियो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहने वाली है किसी सिविल इंजीनियर के लिए, जहाँ जो अपने घर की कंस्ट्रक्शन करवा रहे हैं, कॉन्ट्रैक्टर हैं या कंपनी ओनर है, सबके लिए बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो है। क्यों इंपॉर्टेंट वीडियो बोल रहा हूं मैं? कोई भी हम लोग कंस्ट्रक्शन करवाते हैं वो कंस्ट्रक्शन सही से हो, इसके लिए भी हमें बहुत ध्यान रखना पड़ता है और हमारा उस कंस्ट्रक्शन में पैसा बच जाए। तो इस वीडियो को देखने के बाद जो कंपनी ओनर है, बड़े-बड़े प्रोजेक्ट लेते हैं, रेजिडेंशियल हो गए, कमर्शियल हो गए, वो लाखों करोड़ों इस वीडियो के बाद बचा सकते हैं अपनी कंस्ट्रक्शन में। कैसे, वो मैं आगे आपको बताता हूं। और स्ट्रक्चर पे इतना ज़्यादा इन्वेस्टमेंट हो रहा है, इन्वायरमेंट आगे आगे हार्श होता जा रहा है, अर्थक्वेक वगैरह आ रहे हैं, तो स्ट्रक्चर की लाइफ भी मैटर करती है कि उसमें स्ट्रेंथ कितनी है, तो इस चीज़ से वो भी होती है। मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़ जो कंस्ट्रक्शन में यूज़ होती है, जो स्ट्रेंथ देती है किसी बिल्डिंग को, किसी घर को, वो होता है स्टील। और जितना हम स्टील यूज़ करेंगे उतना ज़्यादा हमारा प्रोजेक्ट का कॉस्ट इंक्रीज होता जाता है। और ऐसे तो प्राइस स्टील का लगता है, ये जहां स्टील जितना लगना है वहां लगाना ही है, लेकिन एक एक्स्ट्रा चीज हमारी स्टील में जाती है मोस्टली, वो होता है लैप। Lapping हमारी बहुत कॉस्ट बढ़ा सकती है। अगर पचास हज़ार स्क्वायर फीट का आपका कोई बिल्डिंग है या कुछ एरिया है, इतना घर है, तो उसमें अप्रॉक्स चौदह से पंद्रह लाख रुपए हमारा किसमें जाता है, lapping में चला जाता है। ये ध्यान रखना, बहुत बड़ी चीज मैं बोल रहा हूँ, चौदह से पंद्रह लाख रुपए उसमें चला जाता है। तो उस चीज को कैसे हम काउंटर कर सकते हैं, उस पैसे को कैसे बचा सकते हैं, और लैप उतना स्ट्रांग नहीं है, ये सब चीजें मैं बात करने वाला हूं एक अल्टरनेट के साथ। जो lapping का अल्टरनेट है वो है butt joint. Butt joint क्या है, क्या होता है, आज इस वीडियो में हम पता करेंगे lapping क्यों सही नहीं है और butt joint क्यों सही है, उन दोनों का डिफरेंस और भी काफी चीजें इस वीडियो में बात करने वाले हैं। बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट वीडियो होने वाली है, कंप्लीट वीडियो देखना। पहले जिन लोगों को नहीं पता है वो समझ लो कि lapping क्या होगी। Lapping हमारी हो गई कि हमारा कोई सरिया आ रहा है, उसको कंटिन्यू हमें दो दूसरी तीसरी स्टोरी या कहीं तक भी लेना है, क्योंकि एक लिमिट लेंथ आती है उसकी, जहाँ बारह मीटर हो गई तो बारह मीटर एकदम से तो खड़ा नहीं कर देंगे हम सरिया, तो पाँच मीटर का या सात मीटर का खड़ा करते हैं। उसके बाद हम उस चीज़ को लैप करते हैं, lapping होती है, ये सामने जैसे आप देख रहे हो ये लैप हो गया हमारा। और इसमें भी काफ़ी चीज़ें ध्यान देनी पड़ती है, वो मैं आगे डिफरेंस पे बताने वाला हूँ। Lapping समझ गए। Butt joint क्या हो गया हमारा, Butt joint का भी आप सामने देख रहे हो, मतलब एक प्रकार की जॉइंट लगाया जाता है, जो कंटिन्यू सरिया आ रहा है उसी के ऊपर सरिया रख के उसको प्रोसेस से वेल्ड कर दिया जाता है। सिंपल भाषा में इसको समझो, Butt joint अलग चीज है, वेल्डिंग अलग है, लेकिन उस चीज को बेंड किया, वेल्ड किया जाता है अकॉर्डिंग टू IS code. किस तरीके से वो आगे मैं बात करने वाला हूं। अभी आते हैं इनके डिफरेंस पे, दोनों चीजें कंपैरिजन में आप समझ लोगे कौन सा बेस्ट है और कैसे करना है। देखो इससे समझो बेनिफिट भी पता चलेंगे और कॉस्ट कैसे करते हैं वो भी समझ आएगा। देखो सामने आप देख रहे हो, जब हम लैप करते हैं तो हमें फिफ्टी डी एक्स्ट्रा देना पड़ता है और अल्टरनेट करके वो आगे पीछे करके हमें देना पड़ता है। लेकिन जब हम बट ज्वाइंट करेंगे तो हमें कोई दिक्कत नहीं है, हमें कोई एक्स्ट्रा सरिया उसमें यूज़ नहीं करना है कि हमारा, क्योंकि लैप में फिफ्टी डी के हिसाब से अगर आठ सोलह एम एम का सरिया ही है तो आठ सौ एम एम बार चढ़ रहा है एक दूसरे के ऊपर, तो वो बहुत चीज़ होती है। दूसरा आप सामने देख रहे हो, जब हम lapping करते हैं तो हमें बाइंडिंग वायर यूज़ करनी पड़ती है और प्रॉपर सिंगल वाइंडिंग वायर नहीं, डबल ट्रिपल करके वाइंडिंग वायर यूज़ करनी पड़ती है, तो वो खर्चा भी गया और वो butt joint में हमारा खर्चा इलेक्ट्रिसिटी में चला जाएगा, वो खर्चा भी सेविंग हो गया हमारा। फिर जब हम लैप करते हैं किसी चीज़ को, तो लैप करते टाइम हमें क्या करना होता है कि हमारा जहां लैप आएगा वहां हमें स्टीरअप की स्पेसिंग कम कर देनी होती है कि आ, जो रिंग प्रोवाइड कर रहे हैं वो उनकी स्पेसिंग कम कर देंगे। उससे क्या होता है कि हमारा जो सेफ जोन बन जाता है, नहीं तो फेलियर वहीं से होता है जहां हमारा लैप होता है। और लैप हमारा ये नहीं है कि इतने थोड़े से एरिया में हो रहा है, अप्रॉक्स पूरे column में लैप हो जाता है, क्योंकि अल्टरनेट करना है, आधे लैप ऊपर होंगे आधे नीचे, तो हमारी जो स्टीरअप की स्पेसिंग है तो वो भी कम हो जाएगी पूरे column में, तो हमारे स्टीरअप भी ज़्यादा लगेंगे। लेकिन butt joint में क्या है, आपको कोई स्पेसिंग, जैसे रेगुलर स्पेसिंग चल रही है वैसे ही स्पेसिंग हमें butt joint में देनी होती है। वैसे ही अगली चीज़ हो जाती है, कभी कभार क्या होता है हमारा डाया क्या होता है चेंज हो जाता है, मतलब पहली स्टोरी में दूसरा डाया था, ऊपर वाली स्टोरी में कम डाया होता जाता है स्टील बार का। तो उस दौरान क्या होता है, जब lapping के दौरान में अगर बाई चांस एग्जांपल लेते हैं 25 एम एम का सरिया नीचे से आ रहा है और ऊपर से दूसरी स्टोरी से 20 एम एम का होना है, लेकिन जो 25 एम एम का सरिया नीचे से आ रहा है उसको कम से कम जोन जो सेंटर हमारा column के सेंटर में सही जोन होता है जहां हमें लैप देना होता है, तो नीचे वाले 25 के सरिया को दूसरे स्टो जो जहां लैप करना है वहां सेंटर तक लाना पड़ेगा, तो वो 25 एम एम का सरिया वेस्ट गया ना उतने एरिया में, क्योंकि हम वहां तो हमारा 20 एम एम का सरिया आना था। Lapping के जोन में, lapping के केस में हमें वो 25 का ऊपर तक पहुंचाना होता है, वो एक्स्ट्रा खर्चा हो गया। लेकिन butt joint के केस में ऐसा कुछ नहीं है, 25 का जहां तक चाहिए वहीं तक होगा, वहां उसके ऊपर हम 20 को ज्वाइंट कर देते हैं। और इसके साथ ही क्योंकि हमें lapping के लिए काफ़ी ज़्यादा लेबर चाहिए, एक तो उसको पकड़ाने के लिए, बेंड करने के लिए, बाइंडिंग करने के लिए काफ़ी ज़्यादा लेबर जाती है lapping में as compare to butt joint. मतलब मेरे ख्याल में 10 आदमी चाहिए एक column को लैप करने के लिए, और butt joint के लिए 1 से 2 आदमी जो स्किल्ड लेबर होगा आराम आराम से जल्दी से butt joint करके निकल जाएगा। ये चीज़ भी बहुत अच्छी है lapping और butt joint में कि उसमें कोई लेबर की ज़्यादा ज़रूरत नहीं पड़ती। मतलब सीधा सीधा इसमें से ये निकल रहा है हमारा कि अगर हम butt joint करवाते हैं तो हमारी जो घर की स्ट्रेंथ है, बिल्डिंग की स्ट्रेंथ दुगनी हो जाती है एज़ कंपेयर टू लैप। और अगर हम लैप करवाने जाते हैं, lapping में होता क्या क्या है, बहुत चीज़ें होती है। एक तो हमारा डेड लोड बढ़ जाता है, जितना सरिया लगाते जाएंगे उतना डेड लोड बढ़ जाएगा। और जब lapping कर रहे होते हैं हम लोग तो हमारा जो कवर होता है, क्योंकि हमारा 50-50 एम एम कवर आ रहा है नीचे से, जब लैप करेंगे तो वो कवर बहुत ज़्यादा कम हो जाता है, एक्स्ट्रा स्टील जाता है, एक्स्ट्रा स्टीरअप जाता है, एक्स्ट्रा लेबर जाती है, एक्स्ट्रा बाइंडिंग वायर जाता है और प्रॉपर लोड डिस्ट्रीब्यूशन नहीं होता उसमें। उसमें क्या होता है, ऊपर के सरिये का लोड पहले कंक्रीट पे जाता है, फिर जोगल की हेल्प मतलब दूसरे सरिये पे जाता है, और जो जोगल करने की बारी आती है तो कोई भी एक अच्छा स्किल्ड लेबर नहीं है कि प्रॉपर से जॉगल कर पाए। जॉगल इश्यू भी रहता है, काफ़ी ज़्यादा इश्यू रहते हैं lapping में। और मेन चीज़ ये नहीं है कि खर्चा बचाना है हमें, खर्चा लगाओ लेकिन बिल्डिंग तो अच्छे से बननी चाहिए। लेकिन butt joint के केस में क्या होता है, butt joint अगर आप करवाते हो तो वो जो स्ट्रेंथ होती है बार की, कि लोड ट्रांसफ़र ईजी हो जाता है बार के लिए। तो ये चीज़ है। देखो ये चीज़ खुद से तो पॉसिबल होगी नहीं आपसे कि खुद से butt joint लगाओ, क्योंकि काफ़ी चीज़ें, काफ़ी टेस्ट करने पड़ती हैं, काफ़ी चीज़ें ध्यान में रखनी पड़ती हैं कि हम खुद से butt joint करें। तो इसमें मैं रेट एनालिसिस आगे बताने वाला हूँ टेबल से। ओवरलैप जब करते हैं तो रेजिडेंशियल और कमर्शियल का दोनों का अलग अलग है, ठीक है। देखो सामने, तो इसमें ओवरलैप लैप का खर्चा दिख रहा है कि कितना कितना हमारा बाइंडिंग वायर का, चलो हमने जीरो कर दिया था कि हमारा इलेक्ट्रिसिटी का उसमें चला जाता है। स्टीरअप देख रहे हो जो रेजिडेंशियल में है तो 1.80 रुपी पर स्क्वायर फीट के हिसाब से होता है हमारा खर्चा, और कमर्शियल में 2.70 के हिसाब से। अब वेट के हिसाब से जब वेट साइज चेंज हो रहा था तो साढ़े छः रुपये पर स्क्वायर फीट के हिसाब से रेजिडेंशियल में और कमर्शियल में साढ़े नौ रुपये। और टीएमटी शॉर्ट लेंथ के हिसाब से जब कम सरिया पड़ रहा था तो चार रुपये छः रुपये। कट ऑफ बीम, ये रिपोर्ट पूरी मिल जाएगी। मतलब अप्रॉक्स अगर मैं पकड़ूं तो अट्ठाईस रुपये पर स्क्वायर फीट के हिसाब से हमारे रेजिडेंशियल में खर्चा बढ़ जाता है अगर हम लैब करते हैं, और बयालीस रुपये हमारा बढ़ जाता है अगर हम कमर्शियल बिल्डिंग में लैब करते हैं। तो इसको अगर हम समझें, अगर एरिया आपका अप्रॉक्स है पचास हज़ार स्क्वायर फीट, ठीक है, तो ओवरलैप का खर्चा, ठीक है, ओवरलैप का खर्चा चौदह लाख रुपया बच जाता है अगर आप butt joint करते हो। और वैसे ही कमर्शियल में साढ़े सत्रह लाख रुपए बच जाता है। दोनों का अगर जोड़ते हैं इक्कीस लाख रुपए होता है हमारा। अगर दस लाख स्क्वायर फीट का एरिया आप बनाते हो, मतलब बड़े ज़्यादा प्रोजेक्ट आपके चल रहे हैं, तो करोड़ों में बात पहुंच जाती है। 2.8 करोड़ बच जाता है अगर लैप, लैप butt joint करते हो। अगर lapping करते हो तो 2.8 करोड़ उसमें चला जाएगा आपका lapping में। वैसे ही कमर्शियल में, और ये बहुत बड़ी चीज़ है, ऐसे आप लाखों करोड़ों बचा सकते हो अगर lapping से butt joint में जाते हो। इसके लिए आपको कुछ नहीं करना है, कॉन्टैक्ट को जो कंपनी है कॉन्टैक्ट सोल्यूशन प्राइवेट लिमिटेड, उनको कॉल करना, उसकी मैं पूरी डिटेल डिस्क्रिप्शन में दे देता हूँ। वो पूरी सर्विस आपको समझा देंगे, पूरी सर्विस आपकी साइट पे आके कर देंगे। ऑल ऑल ओवर इंडिया में उनकी सर्विस अवेलेबल है, तो आप उनको कॉल कर सकते हो। और बाकी डिटेल जाननी है वो भी डिस्क्रिप्शन में आएंगी। बाकी आपकी खुद की मर्जी है, खुद का पैसा है, आपको डिसाइड करना है कि किस तरीके से करना है।